प्रश्न तेरह, एक विशेष समस्या को ए और बी द्वारा स्वतंत्र रूप से हल करने की प्रायिकताएं क्रमशः एक बटा दो व एक बटा तीन है। यदि दोनों स्वतंत्र रूप से समस्या को हल करने का प्रयास करते हैं तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि पहला प्रश्न है समस्या हल हो जाती है और दूसरा प्रश्न है उनमें से तथ्यतः कोई एक समस्या हल कर ले हल कर लेता है। तो हम पहले प्रश्न को देखते हैं जबकि समस्या हल हो जाती है। अब देखो प्रश्न में हमें क्या दिया गया है कि ए द्वारा समस्या हल होने की प्रायिकता है एक बटा दो, तो पी ए ले लेते हैं, जबकि ए समस्या हल कर लेता है ये कितनी होगी एक बटा दो के बराबर, और पी बी अर्थात जब बी समस्या हल कर लेता है वो है एक बटा तीन के बराबर। तो इससे अभिप्राय क्या हुआ कि पी ए बार अर्थात जब ए समस्या हल नहीं कर पाता वो कितनी होगी एक माइनस एक बटा दो अर्थात एक बटा दो के बराबर होगी, और पी बी बार अर्थात जब बी समस्या हल नहीं कर पाता वो क्या होगी एक माइनस एक बटा तीन, मान आ गया दो बटा तीन के बराबर। तो ए द्वारा समस्या का हल ना होना इसकी प्रायिकता एक बटा दो है, बी द्वारा समस्या का हल ना होना इसकी प्रायिकता दो बटा तीन के बराबर है। इसलिए समस्या का हल ना होना, समस्या का हल ना होना इसकी प्रायिकता कितनी हो गई, ए द्वारा भी नहीं है और बी द्वारा भी नहीं है, तो एक बटा दो गुणा दो बटा तीन, मान आ गया, दो से दो कैंसिल हो गया, एक बटा तीन के बराबर है। जब समस्या हल नहीं होती तो क्या होगा, ए द्वारा भी हल नहीं हुई और फिर बी द्वारा भी हल नहीं हुई, दोनों को गुणा करना है तो एक बटा दो इंटू दो बटा तीन एक बटा तीन के बराबर है। अब हमें पहले प्रश्न में क्या है, समस्या हल हो जाती है, तो प्रायिकता जबकि समस्या हल हो, समस्या हल हो जाती है, ये किसके बराबर है, एक माइनस प्रायिकता जबकि समस्या हल नहीं होती है, समस्या का हल ना होना, अर्थात मान कितना हो गया एक माइनस प्रायिकता जबकि समस्या का हल ना होना, समस्या का हल ना होने की प्रायिकता है एक बटा तीन, तो एक माइनस एक बटा तीन, मान आ गया दो बटा तीन के बराबर। अर्थात जो पहला प्रश्न है जिसमें हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है, जबकि समस्या हल हो जाती है वो प्रायिकता दो बटा तीन के बराबर है। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं, इधर करते हैं। उनमें से तथ्यतः कोई एक समस्या को हल कर लेता है, तथ्यतः अर्थात एग्जैक्टली एक। तो इस स्थिति इस स्थिति में क्या होगा, हमारी अभिष्ट प्रायिकता होगी, अभिष्ट प्रायिकता बराबर ए द्वारा हल हो जाए और बी द्वारा हल ना हो, या तो यह स्थिति हो सकती है कि पी ए तो कर ले लेकिन पी बी नहीं कर पाए, उसको पी बी बार लिखेंगे, या तो ये होगा प्लस या पी बी तो कर ले समस्या हल परंतु पी ए नहीं कर पाए, उसको हम पी ए बार लिखेंगे। इस स्टेटमेंट को हम दोबारा से समझते हैं, इसको हमने कैसे लिखा। उनमें से तथ्यतः कोई एक समस्या हल कर लेता है, इससे अभिप्राय क्या है, एग्जैक्टली एक व्यक्ति समस्या को हल कर रहा है, तो यदि ए हल कर रहा है तो दूसरा हल नहीं कर रहा है, या तो ये स्थिति है। यदि बी हल कर रहा है तो ए हल नहीं कर रहा है। जोड़ा क्यों है, क्योंकि या तो ये स्थिति होगी और या ये स्थिति होगी, और प्रायिकता में जब ऐसी स्थिति आए कि या तो एक घटना हो और या फिर दूसरी घटना हो तो उनको जोड़ के लिखा जाता है, वो दोनों प्रायिकताएं जुड़ती हैं। अब हम इनके मान रख देते हैं, तो पी ए हमारा है एक बटा दो, जबकि ए ने समस्या हल कर ली, बी ने नहीं की, तो पी बी बार कितना है दो बटा तीन plus P B, P B अर्थात बी ने समस्या हल कर ली एक बटा तीन इंटू ए ने समस्या हल नहीं की तो पी ए बार है एक बटा दो। मान कितना आ गया, ये मान हो गया दो बटा छह प्लस एक बटा छह, मान आ गया तीन बटा छह अर्थात एक बटा दो। तो प्रायिकता जबकि ए और बी उन दोनों में से तथ्यतः कोई एक समस्या हल कर लेता है, वो प्रायिकता एक बटा दो के बराबर है।